Hello Guys and Girls, तो वही पिछली वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था वो 10 चीज़ें जो आपको बिल्कुल ज़रूरी जाननी चाहिए बिफोर स्टार्टिंग एन इंटर्नशिप। तो उसमें मैंने बात की थी Cause List की। तो Cause List के बारे में मैं अब आपको बताता हूँ। देखो, बेसिकली जब भी आप किसी एडवोकेट के अंदर इंटर्नशिप करते हो तो आपको Cause List देखनी आनी चाहिए। जो सबसे पहली चीज़ होती है जब आप इंटर्नशिप करने जाओगे किसी भी एडवोकेट के अंदर, तो वो आपको कहेंगे कि भाई जाके Cause List देखो, अपना मैटर जो अपना आइटम नंबर है क्या है, कहाँ पर लिस्टेड है। तो उसके बारे में बताता हूँ। बेसिकली तीन कोर्टों की Cause List देखनी है आपको, district court, high court, supreme court, तीनों के बारे में बता। अब भाई देखो, Cause List देखने के दो तरीके हैं, या तो आप ऑफलाइन देख सकते हैं या आप ऑनलाइन देख सकते हैं। अब ऑफलाइन आपको कहाँ मिलेगी, जिस भी कोर्ट में आपका मैटर लिस्टेड है उस कोर्ट के बाहर एक डिस्प्ले बोर्ड लगा होगा, वहां पे आपको आपकी ऑफलाइन जो आपकी हार्ड कॉपी होती है Cause List की वो दिख जाएगी। अब बात हम करते हैं ऑनलाइन आप कैसे देखेंगे घर पे बैठे बैठे कि आपका मैटर किस आइटम नंबर पे लिस्टेड, आपका जो आइटम नंबर क्या है आपके मैटर का, कहाँ पर लिस्टेड है और किस स्टेज पर लिस्टेड है, ये भी पता चल जाता है Cause List से। तो भाई देखो, तीन कोर्ट जो मैंने आपको बताया, district court, high court, supreme court, तीनों की ऑनलाइन आपको Cause List मिल जाएगी। तीनों की जो वेबसाइट के लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में देता हूँ। अब सीधा चलते हैं हमने लैपटॉप स्क्रीन पर। सबसे पहले हम देखेंगे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की, फिर देखेंगे हम हाई कोर्ट की, फिर हम देखेंगे supreme court की।
देखिए, आपको अपना ब्राउज़र ओपन करना है और इसमें सर्च करना है E-Courts। जैसे आप सर्च करेंगे फर्स्ट लिंक पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने वेब पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपको ऊपर ही तीन लिंक्स दिखेंगे, supreme court, high court, district court. हम डिस्ट्रिक्ट कोर्ट सिलेक्ट करेंगे। जैसे आप सिलेक्ट करेंगे आपके सामने एक वेब पेज ओपन होगा। यहाँ से आपको अपना स्टेट सिलेक्ट करना है। आप स्टेट सिलेक्ट करेंगे, जैसे हम सिलेक्ट करते हैं दिल्ली। अब यहाँ पे आपको एक और वेब पेज मिलेगा। यहाँ आपको अपना स्टेट नहीं डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है। डिस्ट्रिक्ट आप नॉर्थ सिलेक्ट करेंगे। जैसे आप सिलेक्ट करेंगे आपको नीचे राइट साइड में Cause List का ऑप्शन दिखेगा, आपको Cause List पे क्लिक करना है। एक और लिंक आएगा, उस पर आपको दोबारा क्लिक करना है। तो आपके सामने एक और नया पेज अपीयर होगा। जैसे ही पेज अपीयर होता है यहाँ से आपको अपना कोर्ट कॉम्प्लेक्स सिलेक्ट करना है। यहाँ से हम कोर्ट कॉम्प्लेक्स रोहिणी सेलेक्ट कर लेंगे। फिर आपको कोर्ट का जो है नेम सेलेक्ट करना है, जिन जज साहब के पास आपका केस मैटर लगा हुआ है वो आपको सिलेक्ट करना है। फिर आपको यहाँ से डेट सिलेक्ट करनी है, डेट आप सिलेक्ट कर लेंगे कैलेंडर के माध्यम से। फिर आपको यहाँ पे कैप्चा एंटर करना है और कैप्चा जैसे ही आप एंटर करेंगे आपको नीचे दो ऑप्शन देखेंगे, सिविल, क्रिमिनल। हम क्रिमिनल पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने जो है क्रिमिनल की Cause List अपीयर हो जाएगी। अब देखिए डिस्ट्रिक्ट आपने देख लिया, अब हम देखेंगे हाई कोर्ट की Cause List. अब क्लिक करेंगे लिंक पर, आपके सामने अपीयर होगा पेज। आप दिल्ली हाई कोर्ट पर क्लिक करेंगे, एक और पेज वेब पेज अपीयर होगा दिल्ली हाई कोर्ट का। यहाँ आपको लेफ्ट साइड में दिखेगा Cause List. Cause List पे आप क्लिक करेंगे, पीडीएफ Cause List पे आप क्लिक करेंगे, आपके सामने एक और पेज अपीयर होगा। यहाँ आपको बहुत सारी Cause List दिख रही होंगी। यहाँ आपको पीडीएफ पे क्लिक करके पीडीएफ मिल जाएगी Cause List की। यहाँ से आप अपना मैटर सर्च आउट कर सकते हैं और देख सकते हैं आपका मैटर किस आइटम नंबर पर लिस्टेड है, कब आपका मैटर आना है।
चलिए जी, अब बारी आती है supreme court की Cause List देखने की। हम लिंक पर क्लिक करेंगे, supreme court का पेज आपके सामने अपीयर हो जाएगा। जैसे ही आप देखेंगे आपको टॉप बार में ही Cause List का ऑप्शन दिखेगा, आपको Cause List पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने एक और पेज अपीयर होगा। यहाँ से आपको क्या करना है, आके आपका अपना कोर्ट नंबर सिलेक्ट करना है। कोर्ट नंबर जैसे ही आप सिलेक्ट करेंगे उसके बाद आपको और ऑप्शन दिखेंगे, जैसे मिसलेनियस का है या रेगुलर का है। आप इसको एज it is छोड़ देंगे और आके अपनी डेट सेलेक्ट करेंगे। डेट आपको जिस भी डेट की Cause List देखनी है सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आप ऊपर आप कैप्चा डालेंगे। जैसे ही आप कैप्चा एंटर करेंगे सबमिट पे क्लिक करेंगे। सबमिट पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा प्रोसेस लेता है टाइम। प्रोसेस लेने के बाद जैसे ही प्रोसेस कंप्लीट होगी आपके सामने ये आ गई जी आपकी Cause List supreme court की। यहाँ से आप supreme court की Cause List देख सकते हैं, अपना मैटर सर्च आउट कर सकते हैं, देख सकते हैं आपका जो मैटर है किस टाइम आने वाला है।
तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। यहाँ पे हमने आपको बताया आप कैसे Cause List देख सकते हैं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की, हाई कोर्ट की, supreme court की, किसी भी हाई कोर्ट की, किसी भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की आप देख सकते हैं। और supreme court तो अपना इंडिया में एक ही है, तो supreme court की Cause List भी आप यहाँ से देख सकते हैं। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना।